अगर आप अपने जीवन में सूरज की तरह चमकना चाहते हैं तो जलना भी होगा सूरज की ही तरह। ये जो सबसे बड़ी बात और ऐसे और बहुत सारे किस्से जिन महान विभूति ने हमें अपने जीवन की हर घटना से कुछ ना कुछ सिखाया है, आज 15 अक्टूबर को उनके जन्म दिवस के अवसर पे मैं नेहा कुछ बहुत बढ़िया और अच्छे सिखाने वाले जो किस्से हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के जीवन के, वो आप सबसे डिस्कस करने के लिए आई हूँ। सबसे पहला किस्सा तो मैं बहुत सारे जो मैं जवान बच्चों को पढ़ाने वाली टीचर हूँ उन्हें सिखाना चाहूँगी। वो सिर्फ 10 साल की उम्र के थे जब उन्होंने अपने घर की आर्थिक स्थिति को संभालने के लिए, क्योंकि उनके पिताजी माताजी तो हाउसवाइफ थी, घर में भाई बहन बहुत ज़्यादा थे, जिस वजह से आर्थिक स्थिति थोड़ी मंदी ही रहती थी, पैसे की ज़रूरत महसूस होती रहती थी। तो उस चीज़ को सपोर्ट और कॉपरेट करने के लिए उन्होंने 10 साल की उम्र में ही अखबार बांटना शुरू कर दिया था। अब अखबार बांटने का जो मेन मोटिव था वो सिर्फ इतना सा ही नहीं था कि उन्हें आर्थिक हालात को सुधारना है या अपने पिताजी को सहारा देना है। उसका मेन मोटिव ये भी था कि जैसे ही वो अखबार बांटने के लिए, तो रास्ते में जितना भी समय होता था वो उस पूरे अखबार को पढ़ लेते थे। तो पढ़ने का जो शौक था उनका, उसी वजह से एक मुस्लिम परिवार, एक गरीब परिवार से, एक कमजोर से हालात वाले परिवार का एक लड़का हिंदुस्तान का पहला बैचलर प्रेसिडेंट बना। अब बैचलर शब्द से भी एक किस्सा याद आ गया है। अपने सगाई वाले दिन वो अपने काम में इतने मशरूफ थे, मतलब एक नॉर्मल व्यक्ति के साथ क्या होता है, सगाई की प्लानिंग, शॉपिंग, इंतजार कर रहा होता है कि वो कब समय आएगा और मैं इस चीज को एग्जीक्यूट करूंगा। लेकिन एपीजे अब्दुल कलाम जी कुछ अलग ही थे। उन्हें अपने घर पे सब लोग इंतजार कर रहे हैं, बैठे हैं, मेहमान आए हुए हैं, लड़की पक्ष के लोग सब पहुंचे हुए हैं, लेकिन वो अपने काम में इतने मशरूफ हैं कि अपने खुद की ही सगाई पे नहीं पहुंचते हैं। तो इतना ज्यादा जुनून, इतना ज्यादा पागलपन जो उनके जीवन में इतनी ऊंचाइयों तक जाने के लिए उन्होंने सीखा, सहा, जिस संघर्ष से वो गुजरे, वो काबिल तारीफ है और हम सब के लिए उसमें कुछ ना कुछ सीखने के लिए है। जैसे अब सीख से याद आ गया एक और किस्सा उनके जीवन का। जब वो बहुत छोटी सी उम्र में थे, स्कूल के ज़माने की हम बात कर रहे हैं, एक नए टीचर उनके स्कूल में आए। अब वो नए टीचर जब स्कूल में आए तो वो क्या देखते हैं, पहले ही बेंच पे एक मुस्लिम मुसलमान लड़का, एक मुस्लिम लड़का, एक पंडित जी, एक प्योर ब्राह्मण परिवार के लड़के के साथ बैठा है। उन्हें ये चीज़ बिल्कुल बर्दाश्त ही नहीं हुई। वो फटाफट से आए और अब्दुल कलाम साहब को पीछे से ऐसे मारते हुए बोला, चल उठ, लास्ट बेंच पे बैठ, तू मुसलमान होके एक ब्राह्मण लड़के के साथ कैसे बैठ सकता है। अब इस झटके के बाद बहुत बार आपने अब्दुल कलाम साहब जी की वीडियोस में सुना होगा कि वो कहते हैं, मोस्ट कैप्चर्ड ब्रेन या most smart brains can be found on the last benches.
तो वो क्योंकि लास्ट बेंच पे उन्हें बिठा दिया गया था, वहाँ से उन्होंने इस किस्से को बनाया है और इसमें भी सीखने की बात है। एयरफोर्स के एग्ज़ाम की मैं बात करती हूँ, उनके जीवन का एक और मज़ेदार किस्सा। देहरादून एयरफोर्स एकेडमी में वो इंटरव्यू देने के लिए गए, क्योंकि सपना था बचपन में वो चिड़िया उड़ने वाली कहानी जो मास्टर जी से सुनी थी, वहाँ से सपना हो चुका था। एयरबेस, एयर, एरोनॉटिक्स और मिसाइल मैन तभी तो कहा गया है उन्हें। तो वो एयरफोर्स की नौकरी देहरादून में जब करने के लिए गए तो वहाँ पे क्या हुआ, 25 कैंडिडेट्स थे टोटल और सिलेक्शन होना था कि नहीं आठ का। अब उन आठ की जब फाइनल लिस्ट आती है तो अब्दुल कलाम जी का नाम उसमें नहीं होता, क्योंकि वो आठवें नंबर पर नहीं आए, यानी एक से आठ में से उनका कोई भी रैंक नहीं आया, वो थे नंबर नाइन पे। और एक नंबर से उन्होंने वहाँ पे उस फेल्योर का सामना किया, उस फेल का सामना किया और वहाँ से उन्होंने फेल शब्द की डेफिनेशन ही बदल दी, फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग। आजकल के जवान बच्चे जब फेल होते हैं, गिर जाते हैं, तो दोबारा उठने की हिम्मत नहीं होती है, लेकिन उन्होंने फेल शब्द की परिभाषा ही बदल दी। हर बार गिरे, हर बार उठे और अपने हर जीवन के किस्से में एक ही बात सिखाई, सपना देखो कुछ बड़ा जिसके लिए लगना पड़े, पूरे जोरदार तरीके से मेहनत करनी पड़े। छोटा सपना देखना तो एक बहुत बड़ा क्राइम है। ऐसे और बहुत से किस्से उनके जीवन के हैं, अगर मैं बताना शुरू करूँगी तो ख़त्म ही नहीं होगी चीज़ें, लेकिन उनको याद करने का कोई मौका हमें छोड़ना नहीं चाहिए। तो आज उनके जन्मदिन के अवसर पे अगर आपको इसमें से कोई भी किस्सा या कहानी जीवन में कुछ सिखा रही हो तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता के जाइएगा।